प्यारे बच्चों, आज हम लोग हिंदी भाषा अभ्यास का पेज 65 देखने जा रहे हैं। इसमें थर्ड प्रॉब्लम है, समझकर पूरा कीजिए। हम लोग को समझ करके पूरा करना है। इसमें कर दिया हुआ है, एक तोता चार तोते, एक तोता चार तोते। ये एक वचन और ये बहुवचन है। जहाँ पर सिर्फ एक चीज रहता है उसको एक वचन बोलते हैं। वचन को इंग्लिश में नंबर्स बोलते हैं। यहाँ एक तोता है तो इसको एक वचन बोलेंगे, यहाँ चार तोते हैं तो इसको बहुवचन बोलेंगे। एक वचन जब बहुवचन में बदलेगा तो ये आ की मात्रा ए की मात्रा में बदल जाएगा। हिंदी में ऐसा ही नियम है, वही आप लोग को ध्यान देना है और समझना है। इंग्लिश में हम लोग वन को मैनी में चेंज करते थे, वही ये वचन एक को बहु में कन्वर्ट करना है। एक किताब पांच किताबें। एक बच्चा दो बच्चे। एक बच्चा दो बच्चे। एक रुपया तीन रुपये। रुपये में र उकार प य एकार रुपये। एक औरत सात औरतें। सात औरतें। अब चौथा है क्या, वो देखिए। दिए गए शब्दों के समान लय वाले शब्द चुनकर रिक्त स्थानों में लिखिए। आप लोग को ये समान लय वाले शब्द पीछे भी पढ़ाए थे, इस बुक में आप लोग कई बार बनाए हैं समान लय वाले शब्द। अब आप लोगों को ये बिल्कुल आसान लग रहा होगा। इसमें हेल्प बॉक्स दिया हुआ है तो उसे और ये आसान हो जाता है। समान लय वाले शब्द से आप क्या समझते हैं? जैसे कच्चा बच्चा, पक्का धक्का, उसी को समान लय वाले शब्द बोलते हैं। जैसे काला माला, इस तरह से हम लोग बनाए थे, उसी को इस बार फिर रिवाइज कर रहे हैं। कच्चा, यहाँ लिखिए बच्चा, ब आधा च पूरा च आकार, पक्का धक्का।
लस्सी का होगा रस्सी। यहाँ हेल्प बॉक्स से हम लोग थोड़ा मदद ले रहे हैं। आप रस्सी यहाँ से लिख सकते हैं। रस्सी, छप्पर, खप्पर। यहाँ पर छप्पर का खप्पर होगा। ख, आधा प, पूरा प, र। उसके बाद बल्ला। बल्ला का एक क्या बच गया? सब कुछ लिख दिए, एक हल्ला बच गया। तो बल्ला का हल्ला होगा। आज के क्लास में जहाँ तक पढ़ाए हैं थर्ड फोर्थ, इतना ही दूर तक करिएगा। इसके अलावा पेज पैंसठ का फिफ्थ और पेज छियासठ का सिक्स हम लोग कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।